हेलो एवरीवन, आज हम लेकर के आए हैं सुश्रुत संहिता सूत्र स्थान अध्याय चतुर्दश यानी चौदहवां अध्याय। और सबसे पहले हम आ, देखेंगे इसका नाम। तो चतुर् चतुर्दश अध्याय जो है सुश्रुत संहिता सूत्र स्थान का, उसका नाम हो गया शोणित वर्णीयम अध्यायम। तो शोणित, शोणित मीन्स रक्त, यानी कि इसमें विशेष रूप से रक्त का वर्णन किया जाएगा। यथोवाच भगवान धन्वंतरी, यानी सुश्रुत संहिता में ये जो उपदेश, जो उपदेशक हैं वो भगवान धन्वंतरी हैं, ये आप सबको पता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसको। और सबसे पहली चीज़ आचार्य ने देखिए रस से इस अध्याय का जो है वो वर्णन शुरू किया है, यानी कि रस से, क्योंकि रक्त की उत्पत्ति मानी जाती है इसलिए पहले रस का इन्होंने वर्णन किया है। रस के लिए इन्होंने कहा है पांच भौतिकस्य चतुर्विधस्य षड्रस्य रसस्य और द्विविध वीर्य। तो इस रस को इन्होंने क्या माना है? रस को कहा है पांच भौतिक होता है, चतुर्विध होता है, चार प्रकार का होता है। वो आप जो भोजन के जो चार प्रकार जो आप हो गए, पेय हो गया, लेय हो गया, भक्ष्य हो गया, भोज्य हो गया, और षड रस युक्त होता है। षड रस युक्त मतलब आहार को इन्होंने षड रस युक्त माना है। और द्विविध वीर्य यानी दो प्रकार का वीर्य, तो वीर्य कौन सा हो गया? द्विविध भी कहा है इन्होंने, अष्टविध वीर्य भी कहा है। तो द्विविध के प्रकार अगर देखें तो शीत और उष्ण, और अगर अष्टविध वीर्य के प्रकार से बात करें तो गुरु हो गया, मंद हो गया, विशद हो गया, पिच्छिल हो गया, रुक्ष हो गया, ये आठ प्रकार के इस तरीके के वीर्य हो गए। और अनेक प्रकार के गुणों से उपयुक्त आहार का जब सम्यक परिमाण परिणाम उसका होता है, जब सम्यक रूप से वो परिणत होता है, तो उसका जो सार भाग और उसका जो सूक्ष्म रूप है वो रस कहलाता है। तेजोभूत सारे परम सूक्ष्म स रस इत्य उच्यते, यानी कि रस किसे कहा गया है? तो आचार्य रस आचार्य सुश्रुत ने कहा है कि जो भी आहार का हम ग्रहण करते हैं, अब आहार पांच भौतिक भी हो गया, आहार चतुर्विध भी हो गया, आहार षड्रस युक्त भी हो गया, आहार द्विविध वीर्य भी हो गया, आहार अष्टविध वीर्य भी हो गया, इस प्रकार का जो आहार है उसका जब सम्यक उसका जो परिपाक हो जाता है, उसके पश्चात उसका जो परम सूक्ष्म सार भाग है, उस सार भाग को आचार्य सुश्रुत ने रस की संज्ञा दी है। और अगली जो लाइन है वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि उसमें उन्होंने रस का स्थान बताया है। तो वो रस का स्थान कौन सा है? हृदय, यानी आचार्य सुश्रुत के अनुसार रस का जो स्थान है उसको हृदय माना गया है। उसके बाद यही रस जो है, क्योंकि वो हृदय में रहता है, हृदय का स्थान है, इसलिए हृदय से जो चतुर्विंशति धमनीर अनुप्रविश्य ऊर्ध्वगा दस दस च अधोगामिन्य, यानी जो उसके पश्चात जो हृदय के हृदय के साथ जो 24 प्रकार की धमनियां लगी रहती हैं, चतुर्विंशति यानी 24 प्रकार की, यानी हृदय से धमनी कितनी निकलती हैं आचार्य सुश्रुत के अनुसार 24, और उनका उन्होंने विभाजन किया है दस दस च ऊर्ध्वगा दस, दस च अधोगामिन्य, तो दस ऊर्ध्व हो गई, दस अधोगामिनी हो गई और बाकी जो शेष बची वो तिर्यक हो गई, यानी चार तिर्यक हो गई। तो दस ऊर्ध्वगामिनी, दस अधोगामिनी और चार तिर्यक, इस प्रकार हृदय से संबंधित चौबीस धमनियों का आचार्य ने यहाँ वर्णन किया है। ये इसमें देखने वाली बात है। और उसके बाद यही कह आचार्य ने कहा है कि शरीरम हर, यानी कि दिन रात क्या करता है शरीर का, तर्पयति वर्धयति धारयति यापयति च अष्ट हेतुकेन कर्मणा, यानी इसी प्रकार से यह <clears throat> यह जो <clears throat> रस धातु है ये शरीर का तर्पण करती है, वर्धन करती है, धारण करती है, यापन करती है। इस प्रकार के जो रस के ये एक तरीके से इन्होंने कर्म बताए हैं। उसके बाद में यही क्षय वृद्धि का कारण है। तो ये एक आ, सिंपल सी डिस्क्रिप्शन है रस के बारे में, तो वो आप थोड़ा सा एक बार उसको पढ़ लें। अगली जो महत्वपूर्ण उन्होंने बात कही है वो ये कही है कि रस जो है वो सौम्य होता है या आग्नेय होता है। सौम्य तेजस सही सौम्य होता है या आग्नेय होता है। तो आचार्य सुश्रुत ने यहाँ इसका निवारण किया है कि सौम्य इति अवगम्येत, इसको सौम्य मानना चाहिए। तो रस क्या हो गया? रस सौम्य हो गया, रस हो गया सौम्य। तो रस सौम्य हो गया। दूसरी चीज इस श्लोक से हमें मिली, रस का स्थान हृदय हो गया और यहाँ से जो चौबीस धमनियाँ निकलती हैं उनके द्वारा ये शरीर का पालन पोषण करता है। तो वो चौबीस उन्होंने बताई है, दस ऊर्ध्वगामिनी, दस अधोगामिनी और चार तिर्यक। चलिए अब अगले श्लोक में चलते हैं। अगला जो श्लोक आया वो आ, हमें मिलेगा ये, स खल्व अप्यो रसो यकृत प्लीहानौ प्राप्य रागम उपेति, यानी कि ये जो रस है वो यकृत और प्लीहा में जाकर के, यकृत और प्लीहा में जाकर के या यकृत और प्लीहा के द्वारा राग को प्राप्त होता है। राग यहाँ कहा है रक्त को, ये हो गया रक्त, यानी वो जो रस है वो यकृत और प्लीहा में जाएगा तो वो रक्त के रूप में परिवर्तित होगा या परिणित होगा। तो रस से रक्त की उत्पत्ति हुई, लेकिन रक्त की उत्पत्ति आचार्य सुश्रुत के अनुसार कहाँ हुई? यकृत और प्लीहा द्वारा। ठीक है, इसको थोड़ा सा आप एक बार देख लें। अगला जो श्लोक है इसको सामान्य रूप से आप थोड़ा सा एक बार पढ़ लें तो रंजित रंजितास तेजसा त्व आपः शरीरस्थेन देहिनाम अव्यापन्ना प्रसन्नेन रक्त रक्तम इत्यभिधीयते, यानी कि रक्त किसको कहा गया है कि ये जो है ते, तेज के द्वारा ये जो है वो रंजित किया जाता है। उसके बाद में ये आपको प्राप्त होता है, यानी कि जलीय होता है। तो ये रक्त के बारे में एक सामान्य डिस्क्रिप्शन है, आप इसको थोड़ा सा एक बार देख लें। अगला जो श्लोक आता है, रसादेव स्त्रियाम रक्त रक्तम रजः संज्ञम प्रवर्तते, यानी कि ये, ये जो रस है, रसादेव, रसादेव आ, आ, इसको सिंपली कुछ लोग रसादेव भी बोलते हैं, लेकिन कुछ लोग रस आदि एव भी बोलते हैं। तो रस से ही हम इसको संज्ञा का ग्रहण करेंगे। रस से ही स्त्रियों में जो है, स्त्रियों का जो रक्त जो होता है, कौन सा रक्त, रजः संज्ञम, यानी जो उनमें जो जिस प्रकार से हम कहें उनमें जो रज जो है वो रज रूपी जो रक्त है वो रक्त भी रस, उसकी उत्पत्ति भी आचार्य ने रस से मानी है। तो जो स्त्रियों का रज है उसकी उत्पत्ति किससे हुई, रज रूपी जो रक्त है उसकी उत्पत्ति किससे हुई, रस से हुई। और तत्वर्षाद द्वादश ऊर्ध्व याति पंचाशतः क्षयम, तो वो बारह वर्ष से उसकी अवधि उन्होंने आचार्य ने मानी है कि ये बारह वर्ष से स्टार्ट होता है और लगभग पचास वर्ष तक ये जो काल है ये रजय काल कहलाता है। तो रजय काल की अवधि यहाँ बताई उन्होंने इस श्लोक में, एक तो बारह से पचास वर्ष, और दूसरा उन्होंने बताया है कि ये जो रज रूपी रक्त है ये रक्त जो है किससे बनता है, इसकी उत्पत्ति किससे होती है, इसकी उत्पत्ति रस से होती है। अगले श्लोक में हम चलते हैं। अगला जो श्लोक है वो हो गया आर्तवम शोणितम, यानी कि इस जो रस से इन्होंने हालांकि उत्पत्ति बता दी थी, लेकिन रस आचार्य ने सौम्य बताया था कि रस सौम्य होता है, लेकिन ये जो शोणित है, ये जो रज है, ये रज आग्नेय गुण वाला होता है, आग्नेयम, तो आग्नेय गुण वाला होता है। ये क्यों होता है? ये गर्भ की जो उष्मा है, गर्भ की जो उष्मा है, क्योंकि गर्भ जो है वो अग्निगुण प्रधान होता है और उसमें रहने के कारण रज भी अग्निगुण प्रधान हो जाता है, इसलिए जो रज है वो सौम्य नहीं होता, हालांकि उसकी उत्पत्ति रस से होती है। तो आचार्य ने यहाँ पे ये शंका निवारण किया है। अगला जो बताया है कि <clears throat> पांच भौतिकम त्व परे जीव रक्तम आहुर आचार्य, यानी कि कुछ जो आचार्य हैं, कुछ यानी सुश्रुत, आचार्य सुश्रुत ने खुद को इसमें सम्मिलित नहीं किया है कि कुछ जो आचार्य हैं वो इस जीव रक्त को, जीव रक्तम आहुर आचार्य, यानी कि कुछ आचार्य जो है वो जीव रक्त को पंच महाभूतों के संयोग से मना हुआ मानते हैं या पांच भौतिक मानते हैं। तो यहाँ आचार्य सुश्रुत का अपना मत नहीं है, इसलिए हम इसको बहुत ज़्यादा महत्व नहीं देंगे।
अगला जो है वो पांच भौतिक क्यों माना गया है, पांच भौतिक किस तरीके से माना गया है, उसमें इन्होंने बताया कि ये जो इसके गुण हैं रक्त के, एक तो विसरता है, एक द्रवता है, एक राग है, एक स्पंदन है और एक लघुता है। तो ये भूम्यादि गुण हैं, यानी कि विसरता जो है, विसर विसर यानी कि कहीं आ, उसकी उसकी गंध फैल जाना, तो वो विसरण जो उसका गुण है वो पृथ्वी के कारण है। द्रवता जो उसका गुण है वो जल के कारण है। राग जो है वो अग्नि महाभूत के कारण है। स्पंदन जो है वो वायु महाभूत के कारण है और लघुता आकाश महाभूत के कारण है। इसीलिए इसको पांच भौतिक संज्ञा दी गई है। अगला इन्होंने बताया है रसाद रक्तम ततो मांसम। ये तो हम फर्स्ट ईयर से ये श्लोक सुनते आते हैं और रटते आते हैं, तो इसलिए हमें अच्छी तरह से याद है कि इस रस से रस से रक्त की, रक्त से मांस की, इस प्रकार से ये उत्पत्ति होती है। अगला जो श्लोक है उस श्लोक को हम देख लेते हैं, लेकिन ये श्लोक भी आप एक बार ध्यान रखें कि ये श्लोक किसके द्वारा कहा गया है। ये आचार्य सुश्रुत का श्लोक है, इसको थोड़ा सा देख लें। अगला जो श्लोक है सर्वधातुनाम अन्नपान रसः प्रीणयिता, यानी कि सभी प्रकार की जो धातुएं हैं, सभी प्रकार की धातुएं, यानी कि आचार्य सुश्रुत ने ऊपर जो धातुओं का जो उल्लेख किया है, रक्त का, मांस का, मेद का, अस्थि का, मज्जा का, इन सभी प्रकार की धातुओं को के प्रीणन का काम, उनके जीवन का काम, उनके तर्पण का काम कौन करता है? रस करता है। यानी कि सभी धातुओं की पुष्टि किस किस धातु की वजह से होती है? रस की वजह से होती है। अब रसजम पुरुषम, ये पुरुष को रस से उत्पन्न माना गया है। यहाँ आचार्य सुश्रुत ने पुरुष को रस से उत्पन्न माना गया, रसजम पुरुषम विद्यात रसम, यानी कि रक्षेत प्रयत्न है, यानी कि जो विद्यात यानी जो बुद्धिमान व्यक्ति हैं उनको रस की रक्षा करनी चाहिए। क्यों रक्षा करनी चाहिए? क्योंकि पुरुष जो है वो रस से ही उत्पन्न होता है और इनकी रक्षा किस प्रकार करनी चाहिए? अन्न पानात और आचारात, यानी अन्न से, पान से और आचार से। तो यहाँ अन्न की रक्षा का निर्देश किया गया है, क्योंकि पुरुष जो है वो रस से ही उत्पन्न है और अन्न रस की जो रक्षा जो है वो किससे आचार्य ने बताई है? अन्न से रक्षा करनी चाहिए, पान से रक्षा करनी चाहिए और आचार से रक्षा करनी चाहिए। तो आचार से भी रस की रक्षा का निर्देश यहाँ आचार्य सुश्रुत ने दिया है। अगला इन्होंने रस की उत्पत्ति बताई है, रस जो है वो किससे बना है, लेकिन इसमें ये जो लाइन है वो आप थोड़ा सा ध्यान रख लें। हालांकि ये लाइन हमें याद होती है, लेकिन फिर भी ये लाइन आचार्य सुश्रुत ने कही है, इसको विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। अहर गच्छति इति इत्यतो रस है, यानी कि जो रात दिन गतिशील रहता है, जो हम ये कहें कि चौबीसों घंटे जो गतिशील रहता है, इसीलिए वो उसको जो है वो रस की संज्ञा दी गई है। अब अगला जो श्लोक है वो ये बताया है कि आचार्य सुश्रुत ने कि कौन सा रस जो है रस से रक्त बनने में और रक्त से अगला जो धातु है मांस है, मांस से फिर अगला धातु है, तो इन धातुओं में कितना वक्त लगता है। तो यहाँ आचार्य सुश्रुत ने ये जो बताया है तीन हज़ार पंद्रह कला, ये तीन हज़ार पंद्रह कला जो रस है वो एक धातु के अंदर रुकता है, यानी एक धातु में कितना रुक गया, तीन हज़ार पंद्रह कला रुक गया। और उसके बाद मासेन रसः शुक्रम भवति स्त्रीणाम च आर्तवम, यानी कि एक मास का जो समय होता है उस एक मास के समय में रस धातु वो पुरुषों के अंदर तो शुक्र के रूप में परिवर्तित हो जाता है और स्त्रियों में आर्तव के रूप में परिवर्तित हो जाता है। यानी आचार्य सुश्रुत ने यह निर्देश किया है कि रस से और शुक्र या आर्तव बनने में एक मास का समय लगता है। इसमें कितना समय लग गया, एक मास का। और एक धातु के अंदर जो है एक धातु से दूसरी धातु बनने में जो है तीन हजार पंद्रह कला का समय लगा। कितना समय लगा, पंद्रह कला का समय लगा। अब आचार्य सुश्रुत ने यहाँ नीचे आ, जो दिया है वो ये बताया है कि ये अष्टादश सहस्राणी एक धातु से दूसरी धातु बनने में कुछ आचार्य ये मानते हैं स्वतंत्र परतंत्रियों, यानी कि ये ये जो हमारा तंत्र है ये तंत्र भी मानता है और कुछ दूसरे लोग भी इस चीज़ को स्वीकार करते हैं कि रस से शुक्र तक का ये जो एक मास का समय दिया था, इसमें जो कुल कलाएं जो इन्होंने मानी हैं वो मानी हैं अठारह हजार नब्बे। यानी दो तरीके से आचार्य ने बताया है कि रस जो है वो एक मास में शुक्र में परिवर्तित हो जाता है या परिणित हो जाता है, और इस मास के अंदर जो समय कला का इन्होंने बताया है वो बताया एक हज़ार सॉरी अठारह हज़ार नब्बे कला। तो अठारह हज़ार नब्बे कला में ये शुक्र में परिवर्तित और स्त्रियों में आर्तव में परिवर्तित हो जाता है। अगला जो श्लोक है वो बहुत महत्वपूर्ण है, शब्द अर्ची जल संतानवद गुणा। ये जो लाइन आचार्य ने दी है, यानी जो रस है वो शब्द की तरह, अर्ची यानी अग्नि की तरह और जल यानी जल की तरह। तो किसकी तरह से हो गया, शब्द की तरह, जल की तरह और अग्नि की तरह इन इसके जो गुण हैं वो होते हैं। तो रस के गुण हो गए शब्द, अर्ची यानी अग्नि और जल। शब्द, अग्नि और जल के समान गुणों वाला होता है ये। तो रस को क्या माना गया है, रस को शब्द, अर्ची, जल संतानवद गुणा, यानी कि इनकी जो संतान होती है, शब्द की संतान या जल की संतान या अग्नि की संतान। तो ये जो शब्द क्या करता है, शब्द जो है वो कहीं भी किसी भी दिशा के अंदर घूम जाता है। अग्नि जो है वो ऊर्ध्वगामी होती है और जल जो है वो अधोगामी होता है। तो शब्द के लिए तिर्यक, अग्नि के लिए ऊर्ध्व और जल के लिए अधोगुण वाला इसको कहा है। यानी ये कहने का मतलब, ये इनके गुण वाला होने का कहने का मतलब ये हुआ कि ये पूरे शरीर में ऊपर नीचे तिर्यक किसी भी तरीके से हर प्रकार से पूरे शरीर को जो है वो परिभ्रमण करता है, पूरे शरीर में घूमता है और पूरे शरीर का पोषण करता है। अगला जो श्लोक है उस श्लोक पे हम चलते हैं अब। अगला श्लोक आ गया ये, बाजीकरण त्व औषधेय स्वगुण स्वबल गुणोत्कर्षात विरेचनवत उपयुक्तः शुक्रम शीघ्रम विरेचयन्ति। तो जो बाजीकरण औषधियाँ हैं, यहाँ रस से आचार्य ने शुक्र की उत्पत्ति बताई थी कि एक माह में होती है, लेकिन यहाँ इन्होंने ये कहा है कि जो वाजीकर औषधियाँ होती हैं वो उस शुक्र का विरे शुक्र का विरेचन करा देती हैं जल्दी। जिस प्रकार से विरेचक औषधियाँ काम करती हैं, ऐसे ही वाजीकर औषधियाँ भी शुक्र के लिए विरेचक का काम करती हैं। अगले श्लोक पे चलते हैं। ये जो है वो एक सामान्य श्लोक है, इसको थोड़ा सा आप देख लें और इसमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बहुत इम्पोर्टेंट हमें नहीं मिला है, लेकिन फिर भी कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, तो आप एक बार श्लोक को देख लें, वो बेहतर होगा। अब ये पाक करती है, लेकिन वृद्ध अवस्था आने के कारण फिर जो है वो इतना पुष्टिकारक नहीं रहता है। ये जो है स एते शरीर धारणात् धातव धातव इति उच्यते। यहाँ धातु जो है, धातु क्यों कहा गया है? इसलिए कहा गया है कि ये जो है वो शरीर का धारण करती हैं। ये कौन, जिनके बारे में आचार्य बात कर रहे थे, रस से शुक्र तक, तो ये शरीर का धारण करती हैं, इसीलिए इन्हें धातु कहा जाता है। परिभाषा बहुत सामान्य है, लेकिन इस परिभाषा में शरीर धारणात् धातव इत्युच्यन्ते या शरीर धारणात् धातव, ये परिभाषा किसने दी है? आचार्य सुश्रुत ने दी है। इस चीज़ को आपको, क्योंकि यहाँ जो भी हम बता रहे हैं वो आचार्य सुश्रुत अनुसार बता रहे हैं, ठीक है ना, तो आपको ये ध्यान होना चाहिए कि ये है तो सिंपल ही, लेकिन ये परिभाषा है किस आचार्य की। कई बार इसमें हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। अब यहाँ जो है वो शोणित जो है उसके क्षय वृद्धि या वो किस व्याधि, किस दोष के द्वारा दूषित हो जाता है, उसका इन्होंने आचार्य ने वर्णन किया है कि फेनिल हो जाता है, अरुण हो जाता है, कृष्ण हो जाता है, परुष हो जाता है, तनु हो जाता है, शीघ्रगामी हो, हो जाता है, अस्कंदी हो जाता है। किससे हो जाता है? वात की दृष्टि से। तो वात की दृष्टि से क्या होगा? फेनिल, अरुण, कृष्ण, परुष, तनु, ये जो भी हैं ये वात की दृष्टि से। पित्त की दृष्टि से, पित्त की दृष्टि से क्या हो जाएगा? नील हो जाएगा, पीत हो जाएगा, हरित हो जाएगा। ये इस प्रकार की चीज़ें हैं। ये आगे कफ की दृष्टि से आएगा कि कफ की दृष्टि से ये कैसे हो जाता है, तो इनका थोड़ा सा आपको एक बार ध्यान रखना है, सिंपली इनको आपको पढ़ना है। और सन्निपात जो होगा सर्वलक्षण सर्वलक्षण संयुक्तम, सन्निपात जो है वो किस प्रकार का होगा, ये आपको थोड़ा सा एक चीज़ ध्यान रखनी है। और इसमें जो है एक बार थोड़ा सा इसको अच्छे से देख लें। अगला जो है वो आचार्य सुश्रुत ने बताया है शुद्ध या प्रकृतिस्थ जो है, शुद्ध जो रक्त है, उस रक्त का आचार्य ने बताया है कि इंद्र गोपक प्रतिकाशम, यानी इंद्र गोपक के समान, उसके बाद असहत अविवरणंच। तो यहाँ शुद्ध जो रक्त है, शुद्ध रक्त का उन्होंने बताया, एक तो इंद्र गोपक के समान होगा, दूसरा असहत होगा। असहत का मतलब ना तो ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, यानी गाढ़ा। और उसके बाद अविवरण यानी कि सामान्य जो वर्ण है उसका, उस सामान्य वर्ण वाला होगा, विकृत वर्ण वाला नहीं होगा। तो ये परिभाषा जो है वो आचार्य सुश्रुत ने शुद्ध रक्त के लिए दी है। और इसके बाद जो विश्राव्य रोगी हैं, यानी विश्राव्य कौन से रोगी हैं, जो रोगी जिनका विश्रावण कर्म किया जा सकता है, तो उनका जो है वो अन्यत्र बताया जाएगा, अगले अध्यायों में कहीं बताया जाएगा कि इनका वर्णन कहाँ किया गया है। हालांकि यहाँ जब हम देखते हैं तो ये कहा है अष्टविध शस्त्र कर्म अध्याय में इसका वर्णन किया जाएगा, लेकिन आचार्य ने यहाँ वर्णन नहीं किया। आचार्य ने कहा इसको हम बाद में वर्णित करेंगे, लेकिन अविश्राव्य आचार्य ने बता दिए हैं यहीं पे। विश्राव्य का बाद में वर्णन करेंगे, लेकिन अविश्राव्य कौन कौन से हैं? सर्वांग शोफ का रोगी है और उसमें जो है वो अम्ल भोजन उसने किया है, उसकी वजह से उसका शोफ हो गया हो, पांडु रोगी है, अर्श है, उदर रोगी है, ये जो या गर्भिणी स्त्री है जिसमें शोथ हुआ है, तो ये जो रोगी हैं इन रोगियों को <clears throat> अविश्राव्य माना है, यानी कि इन रोगियों का विश्रावण कर्म नहीं करना चाहिए। इस अगला जो है वो इस शस्त्र विश्रावण को आचार्य सुश्रुत ने दो प्रकार का बताया है। कौन कौन से दो प्रकार हैं? एक प्रच्छान है और एक शिरावेद है, यानी दो प्रकार का शस्त्र विश्रावण किया जा सकता है, एक प्रच्छान और एक शिरावेद। अब ये जो प्रच्छान है इसके लिए आचार्य ने बताया है क्या होना चाहिए, रिजु होना चाहिए, असंकीर्ण होना चाहिए, सूक्ष्म होना चाहिए, सम होना चाहिए, अनअवगाढ़ होना चाहिए, अनउत्तान होना चाहिए और आशु होना चाहिए। तो किस प्रकार का प्रच्छान करना है, इसमें क्या क्या प्रच्छान के अंदर आचार्य ने बताए हैं कि जो है वो रिजु होना चाहिए, यानी कि सीधा होना चाहिए, असंकीर्ण होना चाहिए और सूक्ष्म होना चाहिए, सम होना चाहिए, अनअवगाढ़ होना चाहिए, अनुत्तान होना चाहिए, यानी कि ना ज़्यादा गहरा हो ना ज़्यादा ऊपर हो, और आशु यानी कि तुरंत क्रिया करने वाला हो, तुरंत ऐसा शस्त्र काम में लेना चाहिए जो प्रच्छान कर्म को तुरंत कर दे। <clears throat> तो ये जो है ये प्रच्छान के लिए आचार्य ने बताए हैं। दूसरा, कब प्रच्छान नहीं करना चाहिए, जो है वो दुर्दिन के अंदर नहीं करना चाहिए। दुर्विद्ये यानी कि जो अगर कहीं जहाँ वेधन का आचार्य ने निर्देश नहीं किया है वहाँ पे आप प्रच्छान कर्म नहीं करना चाहिए। शीत वात और स्विन्ने, <clears throat> शीत वात जिसको शीतल वायु लग गई हो, शीतल वायु जिसको लगी है उसको प्रच्छान नहीं करना चाहिए। अस्विन्ने, अस्विन्ने का मतलब जिसको आप स्वेदन कर्म नहीं करा सकते हैं उसको प्रच्छान नहीं करना चाहिए। उसके बाद भुक्त मात्रे यानी कि रो, रोटी या खाना खाने के तुरंत बाद में जो है वो प्रच्छान कर्म नहीं करना चाहिए। और इससे क्या होगा, स्कंदवात यानी कि इससे जो है वो जो शोणित है, रक्त जो है वो स्कंदित हो जाता है, और स्कंदित हो जाता है इसकी वजह से वो या तो न सर्वती अल्पम वा स्रवती, यानी कि या तो वो निकलेगा ही नहीं रक्त, और निकलेगा तो बहुत कम मात्रा में रक्त श्रावण होगा, इसलिए इन लोगों का रक्त श्रावण नहीं करना चाहिए। आगे जो है वो इन्होंने बताया है कि किन किन रोगों को जो है वो नासरक प्रवर्तते, किन किन रोगों को रक्त जो है वो पूरी अच्छी प्रकार से, भली प्रकार से नहीं निकल पाता है, तो इनको भी आप देख लें एक बार इस श्लोक को भी। अब हम अगले श्लोक में चलते हैं। अगर ये जो ऊपर जो बताए हैं इनका अगर सही रूप से श्रावण नहीं होगा तो इनमें क्या कॉम्प्लिकेशंस आ जाएंगे वो इन्होंने बताया है। जैसे कंडू हो जाएगा, शोफ हो जाएगा, राग, दा, पाक, वेदना, ये इस प्रकार के लक्षण इनको उपस्थित हो जाएंगे। अत्युष्णो अतिस्विन्ने अतिविद्धे, यानी जो आचार्य सुश्रुत ने इसमें पूरे श्लोक में ये बताया है कि अगर विश्रावण कर्म जो हम करते हैं उस विश्रावण कर्म में किसी भी कारण से, ये काफ़ी सारे कारण बताए हैं, किसी भी कारण से जो अति प्रवृत्ति होती है तो अति प्रवृत्ति जो है वो क्या करेगी, शिरो अभिताप, शिरो अभिताप, अधिमंथ, तिमिर, ये इस प्रकार के रोगों का धातु क्षय, आक्षेपक, पक्षाघात, एकांग विकार, तृष्णा, दा, हिक्का, श्वास, कास, पांडु रोग और इवन मृत्यु को भी व्यक्ति प्राप्त हो जाता है। यानी कि ये इन ऋतुओं में अगर ऊपर जो बताई हैं इन ऋतुओं में अधिक उष्ण ऋतु में अत्युष्णो, अधिक उष्ण ऋतु में अतिस्विन्ने, ज़्यादा अगर उसका आपने स्वेदन ज़्यादा कर दिया या अतिविद्य या वेधन कर्म ज़्यादा हो गया, तो इस प्रकार के अगर कॉम्प्लिकेशन हो जाएंगे तो उनसे निम्न व्याधियां जो है जो आगे आचार्य ने बताई हैं ये व्याधियां होने की संभावना उसको रहती है। इसलिए तस्मान न शीते न उष्णे न स्विन्ने न त अतितापिते, यानी इस प्रकार से जो है वो ना तो ज़्यादा शीतकाल के अंदर आपको श्रावण कर्म करना चाहिए, ना ज़्यादा गर्मी में करना चाहिए, ना ज़्यादा स्वेदन कराना चाहिए उसको, उसके बाद करना चाहिए, और ना अति तापित, ज़्यादा उसको तपाना नहीं चाहिए। इस प्रकार से करके रक्त मोक्षण नहीं करना चाहिए। और इस प्रकार से रक्त मोक्षण करेंगे तो ये उपरोक्त जो आचार्य ने व्याधियां बताई हैं ये होने की संभावनाएं रोगी को रहती हैं। अगला जो आ, बात बताई है आचार्य ने कि यवागुम प्रतिपीतस्य शोणितम मोक्षवेद भीषक, यानी कि भीषक को, वैद्य को, चिकित्सक को क्या करना चाहिए कि यवागु का पान करा करके उसके पश्चात रक्त मोक्षण करना चाहिए। तो ये एक इम्पोर्टेंट लाइन है, इसको आप देखें कि रक्त मोक्षण से पहले क्या कराना चाहिए, यवागु का पान कराना चाहिए। अगले श्लोक में हम चलते हैं। सम्यक गत्वा यदा रक्तम स्वयमेव अवधि स्वयमेव अवतिष्ठते, यानी कि जब सम्यक रूप से आपने रक्त मोक्षण किया है तो वो रक्त मोक्षण अपने आप रुक जाएगा, वो रक्त मोक्षण अपने आप रुक जाएगा। और शुद्धम तदा विना विजानियात सम्यक विश्रावितम च तत्, उसको फिर आप क्या कहें, उसको अब समझ लें कि अब जो रक्त है वो जो बचा है वो रक्त शुद्ध रक्त बचा है और इसका सम्यक रूप से विश्रावण कर्म हो गया है। यानी कि अगर आपने उचित तरीके से रक्त विश्रावण किया है तो वो रक्त विश्रावण अपने आप रुक जाएगा। और जब अपने आप रुक जाए तब आपको उसको और निकालने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। तब आपको ये समझना चाहिए कि अब जो रक्त है वो शुद्ध रक्त है और इसका जो विश्रावण कर्म है वो सम्यक रूप से हो गया है। अब सम्यक विश्रावण होगा तो क्या होगा, लाघवम, वेदना, शांति, ये ये जो लक्षण आ गए कि, कि क्या क्या चीज़ें होगी, वो सम्यक विश्रावित लिंगे, ये जो है वो सम्यक विश्रावण के लक्षण बताए हैं आचार्य ने। तो इनको आप एक बार थोड़ा सा देख लें। अब ये जो है रक्त मोक्षण शीली नाम, रक्त मोक्षणशील किसको कहा आचार्य ने? रक्त मोक्षणशील वो हैं जो समय समय पर अपने रक्त का मोक्षण करवाते रहते हैं, तो उनको कभी त्वक दोष नहीं होंगे, ग्रंथि नहीं होगी, शोफ नहीं होंगे। और शोणित रोग जो हैं, यानी कि जो रक्तगत व्याधियां हैं या जो दुष्ट रक्तगत जन्य जो रोग हैं, वो रोग उनको कभी नहीं होते, न भवंती कदाचन। उनको जो रक्त मोक्षणशील व्यक्ति हैं उनको ये रोग नहीं होते हैं कभी। उसके बाद में आ, ये आचार्य ने अप्रवर्तमाने रक्ते, अब जो अप्रवर्तमान रक्त है, यानी कि अप्रवर्तमान का मतलब हुआ आपने प्रच्छान कर्म करा दिया, कराने के बाद भी रक्त नहीं निकला तो आपको क्या प्रयत्न करने चाहिए। वहाँ आचार्य ने एला, शीत शिव, कुष्ठ, तगर, शीत शिव क्या हो गया, कपूर, ये हो गया कपूर। तो कुष्ठ, तगर, पाठा, भद्रदारू, विडंग, चित्रक, ये कुछ एक औषधियाँ दी हैं। इन औषधियों को आ, क्या करना है, इनको चूर्णी करते लवण तेल प्रगाढ़, यानी कि इनको चूर्ण बना लेना है। जो उपरोक्त औषधियाँ आचार्य ने यहाँ पे बताई हैं, एला, शीत शिव, कुष्ठ, तगर, पाठा, इन ये सारी चीज़ें लेकर के और इनका चूर्ण बना के और इनको लवण और तेल के साथ मिला करके और व्रण के मुख पर अवघर्षण करना चाहिए। व्रण मुख अवघर्षयेत एवं, यानी कि इनका जो है वो व्रण के मुख के ऊपर घर्षण करना चाहिए और व्रण के मुख के ऊपर घर्षण करेंगे तो क्या होगा, सम्यक प्रवर्तते, उससे फिर रक्त श्रावण जो है वो सम्यक रूप से होने लग जाएगा। और अति प्रवर्तते, यानी कि ये तो अप्रवृत्त का बताया था आचार्य ने, उपरोक्त जो बताया था वो। अति प्रवृत्त में क्या करना चाहिए, अति प्रवृत्त में फिर इन्होंने कुछ औषधियाँ बताई हैं, प्रियंगु, गैरिक, सर्जर, सरस, अंजन, शालमली पुष्प, ये जो बताई हैं इनका क्या करना चाहिए, इनका भी चूर्णता भी क्षोमेण व व्याधि पितेन समुद्र फेन लक्ष्य, इन इनको भी क्या करना चाहिए, इनका भी आचार्य ने व्रण के मुख पर घर्षण बताया है, इनको व्रण मुख के ऊपर घर्षण बताया है और फिर अंगुली से इनको अवपीड़न करना चाहिए, यानी कि पहले चूर्ण आप लगा दें और उसके बाद उसको अंगुली से दबा दें। उसके बाद भी आचार्य ने कुछ और चीज़ें बताई हैं। फिर दूसरा ये क्रम बताया बंधनियात, उसका व्रण का बंधन कर देना चाहिए। उसके बाद भोजन आगारे, उसके बाद परिषेक और प्रदेह चिकित्सा आचार्य ने बताई है। उसके बाद क्षार या अग्नि से उसको दहन करने का बताया, यानी कि अप्रवृत्त हो रहा है तो आपको सीक्वेंस से ये कर्म करने हैं। पहले जो आचार्य ने कर्म बताया वो पहले करना है, बाद में जो बताया वो बाद में करना है। इनका आगे भी आचार्य ने डिटेल किया है, लेकिन यहाँ जो एक जो महत्वपूर्ण बात आचार्य ने बताई है वो काकोल्यादि क्वाथम वा शर्करा मधुरम पायेत। तो उसको ये जो सारे कर्म बताए हैं आचार्य ने, ये स्थानीय कर्म बताए हैं, लेकिन औषध के रूप में उसको पीने के लिए क्या देना चाहिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये आचार्य ने बताया है काकोल्यादि गण का जो क्वाथ औषधियाँ हैं उनका क्वाथ बनाएं, उस क्वाथ में शर्करा और मधु जो है वो मिलाएं, शर्करा आपने मिला लिया और इनको मिला करके उसको मीठा करके उसको पीने के लिए देना चाहिए। तो ये थोड़ा सा आप देख लें, शर्करा हो गई, मधु हो गया और काकोल्यादि काकोल्यादि गण के क्वाथ हो गए, राइट। अगला जो श्लोक आता है कि क्या होगा, धातु क्षयात श्रुते रक्ते, यानी रक्त के श्रावण से, रक्त का अगर ज़्यादा श्रावण हो गया तो उससे क्या होगा, बाकी धातुएं भी क्षीण हो जाएंगी, बाकी धातुएं उसकी क्षीण हो जाएंगी। उसके बाद में मंद संजायते अनल है, उसकी जो अग्नि है वो भी मंद हो जाएगी। तो ये अलग अलग चीज़ें बताई हैं कि ज़्यादा रक्त स्राव होने से क्या होगा, कि किस तरीके से करना चाहिए और क्या क्या उसमें उपचार करने चाहिए। लेकिन आगे इसमें आचार्य ने बताया है कि रक्त के अतिस्राव को देखिए, वो श्लोक जो हम पहले बात कर रहे थे वो यहाँ पे इन्होंने उनके निवारण के लिए आचार्य ने बताया है क्या क्या कर्म करना चाहिए। संधान, स्कंदन, पाचन पाचन और दहन। तो ये चार कर्म इन्होंने बता दिए। कौन कौन से? चतुर्विधम। ये क्या बताए हैं? चतुर्विधम। चार प्रकार हैं जो अति रक्त स्राव को रोकने के लिए करना चाहिए। पहला उन्होंने आचार्य ने बताया संधान, दूसरा बताया स्कंदन, तीसरा बताया पाचन और चतुर्थ बताया है दहन। अब क्या करना चाहिए? कसाय संधते, यानी कि कसाय से स्कंद जो है उसका पहला जो संधान कर्म है वो किससे करना चाहिए? कसाय से। कसाय का मतलब कसाय रस वाले द्रव्य लेकर के उनसे। दूसरा स्कंदयते हिमम, और शीतोपचार में स्कंदन के लिए शीतोपचार करना चाहिए। उसके बाद में भस्म जो है वो उससे उसका क्या करना चाहिए, जो तृतीय कर्म है पाचन, पाचयेत भस्म और दाह संकोचियत शिरा। उसके बाद जो दाह कर्म है वो क्या करेगा, लास्ट में करना चाहिए और उससे क्या है वो शिरा का संकुचन करेगा। तो यहाँ आचार्य ने क्रम से इनको बताया है, चार प्रकार का ये जो अतिस्राव को रोकने के उपाय हैं वो चार प्रकार के हैं। इसमें एक संधान हो गया, एक स्कंदन हो गया, पाचन हो गया और दहन हो गया। तो संधान कसाय रस के द्रव्यों से करना चाहिए, स्कंदन जो है वो उसका शीतल पदार्थों से करना चाहिए, उसका जो पाचन है वो भस्म आदि से करना चाहिए और उसका जो संकोचन है वो अग्नि आदि कर्म से करना चाहिए। अस्कंद माने अगर रक्त रुक नहीं रहा है, स्कंदित नहीं हो रहा है, तो उसमें क्या होगा कि उसमें आपको संधान क्रिया करनी चाहिए। और वही चीज़ आचार्य ने थोड़ा सा विशेष रूप से बताया कि संधान क्रिया से जब फ़ायदा नहीं हो तब उसको पाचन का प्रयोग करना चाहिए और उसके बाद में पाचन नहीं हो तो फिर उसको संधान है, संधान से स्कंदन है, स्कंदन से पाचन है। ये क्रियाएं अगर नहीं हो, किसी भी क्रिया से अगर रक्तस्राव नहीं रुके, तब लास्ट में असिद्धिम असु, यानी इनकी असिद्धि अगर हो जाए तब दाह कर्म का आचार्य ने निर्देश किया है। चेतेषु दाह परम इष्यते, उसके बाद ही दाह क्रिया के द्वारा रक्त स्राव जो है उसको बंद करना चाहिए। तो ये थोड़ा सा हमने यहाँ भी बना दिया। सबसे पहले शीतोपचार करना चाहिए, फिर कसाय रस से संधान क्रिया करनी चाहिए, फिर भस्म आदि से पाचन क्रिया करनी चाहिए और फिर लास्ट में दाह कर्म करना चाहिए। चलिए अगले श्लोक पर चलते हैं।
अगले श्लोक में ये आचार्य ने बताया है कि रक्त, आपने रक्तस्राव कर दिया, लेकिन उसके बाद में भी अगर कुछ दोष जो है वो शेष बचे हैं, दोष अगर फिर भी शेष रह गए हैं तो भी जो व्याधि है वो ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। यदो रक्ते न व्याधि अति परवर्तते, अतिवर्तते, यानी कि उसके बाद भी व्याधि जो है वो नहीं बढ़ेगी। इसलिए रक्तस्राव जो है वो क्या करना चाहिए, रक्तस्राव जो है वो तुरंत रोक देना चाहिए, उसका अतियोग किसी भी सूरत में नहीं करना चाहिए। यहाँ आचार्य ने जो मुख्य रूप से जो बात बताई है वो ये बताई है कि यहाँ किसी भी रूप से अतियोग नहीं करना है। अतियोग क्यों नहीं करना है, उसके लिए आचार्य ने ये बताया है कि देहस्य रुधिरम मूलम रुधिरणैव धार्यते। ये श्लोक है, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है, आपको याद भी होगा निश्चित रूप से, लेकिन फिर भी आचार्य सुश्रुत ने हमने जैसे पहले बताया है कि ये किस आचार्य ने बताया है, ये आपको ध्यान होना चाहिए। कई बार हमें श्लोक तो ध्यान होता है, लेकिन किस आचार्य के द्वारा वो श्लोक कहा गया है वो हमें ध्यान नहीं होता। तो रक्त जो है वो देह का मूल है, देहस्य रुधिरम मूलम, और रुधिर जो है, रक्त जो है, वही शरीर को धारण भी करता है। तो देह का मूल भी है और देह को धारण भी करता है, इसलिए सरक्ष्यम रक्तम जीव इति स्थित है, यानी कि रक्त है तो ही जीव है, ये जान करके रक्त की जो है वो रक्षा करनी चाहिए। अगला जो श्लोक आचार्य ने बताया है कि जो रक्त को रोकने के लिए हमने जो प्रयास किए उसमें हमने कुछ शीतल उपचार भी बताए, और शीतल उपचार से क्या है, प्रकोपिते अनिले, उससे वायु प्रकोपित हो जाती है, और अगर वायु प्रकोपित होकर के शोफ, तोद आदि जो लक्षण अगर मरीज में आ जाएं, तब उसको कोषणेन सर्पिषः परिसेचयेत, तब उसको क्या करना चाहिए, कोषण, कोषण का मतलब हल्का सा गर्म, तो हल्के से जो गर्म घृत है उससे उसका परिसेचन करना चाहिए। यानी कि अगर हमने अतिस्राव के रोगी को, अगर रोगी को हमने स्राव कर्म किया और अतिस्राव हो गया, तो उसको रोकने के लिए आचार्य ने ऊपर चार प्रकार के कर्म भी बताए हैं, वो कर्म में कुछ शीत कर्म भी बताए हैं। तो अगर आप जैसे संधान में बताए हैं, तो वो जो शीत कर्म करेंगे तो उससे हो सकता है कि वायु प्रकोपित हो जाए, और वायु प्रकोपित होगी इसका कैसे आपको पता चलेगा कि उस मरीज के अंदर शोफ और तोद यानी सुई चुभने सी पीड़ा जो है वो होने लग जाती है। तो ऐसा हो तो आप ये समझें कि वो अनिल प्रकोपित हुई है, वात प्रकोपित हुई है, तो वहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, कोष्ण जो घृत है उससे परिसेचन कर्म करना चाहिए। तो ये हमारा चतुर्दश अध्याय है, और इसमें जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कौन से आ, कुछ क्वेश्चन निकल के आते हैं, एक बार उनके माध्यम से हम इस पूरे चैप्टर को रिवाइज करने की कोशिश करते हैं। चलिए, सबसे पहले अध्याय का नाम हमने देखा शोणित वर्णीय अध्याय।
तो अध्याय हो गया शोणित वर्णीय अध्याय। उसके बाद में आहार के बारे में आचार्य सुश्रुत ने सबसे पहले बताया था कि ये पांच भौतिक होता है, चतुर्विध होता है, षड्रस युक्त होता है, द्विविध वीर्य इसको बताया था जिसमें शीत और उष्ण दो प्रकार के वीर्य हो गए, और अष्टविध वीर्य भी आहार को कहा गया है। तो कई बार ऐसा भी आ सकता है आहार जो है वो होता है द्विविध वीर्य, अष्टविध वीर्य, दोनों, या कुछ और ऑप्शन भी दिए जा सकते हैं। तो आपको थोड़ा सा इसको ध्यान रखना है कि आहार द्विविध वीर्य और अष्टविध वीर्य दोनों माना गया है। उसके बाद में आचार्य सुश्रुत की जो परिभाषा है थोड़ा सा इसको देखें। यह तेजोभूत सारे परम सूक्ष्म स रस इत्युच्यते, यानी कि जो आहार का सार भाग है, जो सूक्ष्म भाग है, परम सूक्ष्म भाग, सार भाग जो है, उसको आचार्य ने रस की संज्ञा दी है। तो रस का स्थान कहाँ बताया आचार्य ने? हृदय को बताया। और हृदय से आचार्य ने, आपने जब अध्याय पढ़ा था तो उसमें बताया था कि 24 धमनियां हृदय से लगी रहती हैं, जिसमें 10 ऊपर की तरफ जाती हैं, 10 नीचे की तरफ जाती हैं और 4 धमनियां जो है वो तिर्यक गमन करती हैं। तो वो भी आप इसके साथ में ध्यान कर लें। स शरीरम अहर है तर्पयति वर्धयति धारयति चापयति च यापयति च। तो ये किसके लिए कहा गया? ये आचार्य ने रस के लिए बोला है कि रस जो है वो शरीर का तर्पण करता है, वर्धन करता है, धारण करता है और यापन करता है। अगला जो आचार्य सुश्रुत ने बताया है वो ये बताया था कि ये जो तर्पण, वर्धन, धारण, यापन आदि जो क्रिया करते हैं, उन क्रिया के लिए कारण क्या होता है? पूर्व जन्म का अदृष्ट आचार्य ने बताया है और वहाँ पे लाइन भी दी है, अदृष्ट हेतु केन कर्मणा। तो इस लाइन को भी आपको अच्छी तरह से एक बार देखना है। ये उसी श्लोक में आपको ये लाइन मिल जाएगी लास्ट में। रस को आचार्य ने क्या बताया है? सौम्य बताया है। रस क्या होता है? सौम्य होता है। तो रस जो है रक्त को कब प्राप्त होता है या राग को कब प्राप्त होता है? यकृत और प्लीहा के द्वारा। तो स्त्रियों में रजः काल आचार्य ने बताया है 12 से 50 वर्ष का। आर्तव को आचार्य ने कहा है रस से आर्तव बनता है, लेकिन आर्तव आग्नेय होता है। और आग्नेय क्यों होता है? गर्भ के अग्नि व सोमगुण प्रधान होने से, यानी कि गर्भ जो है वो अग्निगुण प्रधान है विशेष रूप से, और इसी वजह से वो आग्नेय होता है। रक्त को आचार्य ने पांच भौतिक माना है, और पांच भौतिक में इन्होंने जो दूसरा श्लोक था उसमें आचार्य ने अलग अलग बताया था कि इसमें विस्तृता, द्रवता, राग, स्पंदन और लघुता के गुण होते हैं, जो अलग अलग जो है वो महाभूतों को रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए इसको पांच भौतिक कहा है। तो सभी धातुओं का तर्पण किससे बताया है? रस से बताया। ऐसा नहीं हो कि आपको कल आ जाए कि शुक्र धातु का तर्पण कौन, आचार्य सुश्रुत के अनुसार इस धातु का तर्पण कौन करता है, तो आप पूर्व धातु का जिक्र कर दें। तो सभी धातुओं का तर्पण जो है वो रस के द्वारा आचार्य ने बताया है। और यहाँ तक कि आचार्य सुश्रुत ने रस से पुरुष की उत्पत्ति भी रस से बताई है। रसजम पुरुषम, पुरुष की उत्पत्ति भी रस के द्वारा होती है।
अहरह गच्छति इति रस है। रस कौन सा है? जो दिन रात चलता रहता है, गमन करता रहता है, इसीलिए इसको रस कहा है। अब यहाँ रस की एक धातु में ठहरने की अवधि भी आचार्य ने बताई थी तीन हजार पंद्रह कला, और रस से शुक्र बनने की अवधि भी आचार्य ने बताई थी अठारह हजार नब्बे नब्बे कला। लेकिन फिर भी एक चीज़ ये भी ध्यान रखनी है अपने को कि एक मास में रस पुरुषों में शुक्र और स्त्रियों में आर्तव बनता है। तो ये किसके हिसाब से? आचार्य सुश्रुत के अनुसार। ये जो लाइन आचार्य सुश्रुत ने दी थी, शब्द अर्ची जल संतानवद गुणा, तो ये किसके मतलब शब्द के, अर्ची के और जल के संतान के समान इसके गुण होते हैं। किसके? जल के, सॉरी यहाँ जल हमने गलत लिख दिया, यहाँ होता है रस। तो रस के लिए आचार्य सुश्रुत ने बताया था शब्द अर्ची जल संतानवद गुणा। तो एक बार इस जल को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, तो ये हमारा रह गया रस। तो रस के लिए बताया था आचार्य सुश्रुत ने शब्द अर्ची जल संतानवद गुणा। धातु के लिए आचार्य सुश्रुत ने शरीर धारणा धातु है, बहुत कॉमन सा श्लोक है, बहुत सामान्य है, लेकिन आचार्य सुश्रुत ने बताया है, ये हमें थोड़ा सा इसमें ध्यान होना चाहिए। आचार्य सुश्रुत ने बताया है। धातुओं की क्षीणता व वृद्धि का कारण किसको माना गया है? रक्त को माना गया है। धातुओं की, अब आप ऊपर जब धातुओं के पोषण का कारण जो माना था वो रस को माना था, लेकिन इनकी क्षीणता और वृद्धि का जो कारण यहाँ पे आचार्य ने दिया है वो रक्त को दिया है। और उसके लिए जो लाइन है वो विशेष रूप से आप देखें, तेसाम क्षय वृद्धि शोणित निमित्ते, यानी कि धातुओं की क्षय और वृद्धि जो है वो शोणित के निमित्त होती है। अब वात दूषित रक्त में बहुत सारी चीज़ें आचार्य ने फेनिल, अरुण, कृष्ण कुछ बताई थी, लेकिन वात दूषित रक्त में जो आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है, अस्कंदी, यानी उसका स्कंदन नहीं होता है, शीघ्र गमन, ये चीज़ें वात दूषित की हैं। जबकि ये जो दिया है अनिष्ट पीपीलि पीपीलिकाम अक्षिकायाम, ये किसका है? पित्त दूषित रक्त का, रक्त का है लक्षण। कफ दूषित रक्त जो है वो चिरस्रावी होता है, लेकिन मांसपेशी प्रभमम। और दूसरा गैरिकोदक, गैरिकोदक प्रतिकाशम। तो यहाँ जो महत्वपूर्ण जो हैं उनको आप याद रखें। आप सारा एक बार देख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है जैसे इसमें ये गैरिकोदक प्रतिकाशम, ये महत्वपूर्ण है, कफ दूषित रक्त का लक्षण है। मांसपेशी प्रभवम, ये कफ दूषित लक्षण है रक्त का। अनिष्ट पीपीलिकाम अक्षिकादाम, ये किसका है? पित्त दूषित रक्त का लक्षण है। और शीघ्र गमन या अस्कंदी किसका लक्षण हो गया? तो अस्कंदी वात दूषित रक्त का भी लक्षण हो गया, अस्कंदी पित्त दूषित रक्त का भी लक्षण हो गया। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। शुद्ध रक्त के लिए आचार्य ने कहा है इंद्र गोपक प्रतिकाशम असहतम अविवरणं च प्रकृतिस्थम, ये इन शुद्ध रक्त का आचार्य ने लक्षण बताया है।
असहत होता है, अविवरण होता है और इंद्रगोपक के समान होता है। अविश्राव्य कौन कौन से बताए हैं आचार्य ने? अविश्राव्य मीन्स जिनका विश्रावण कर्म नहीं करना चाहिए। सर्वांग शोफ के रोगी का और जिसने जो है वो अभी अम्ल भोजन किया है उसकी वजह से उसको शोफ हो गया हो, पांडु रोगी है, अर्श है, उदर रोगी है, शोथ का रोगी है या गर्भिणी को शोथ हुआ है, तो ये थोड़ा सा महत्वपूर्ण है, इसको आप देख लें कि किन को अविश्राव्य माना है चरक ने। शस्त्र विश्रावण के भेद आचार्य चरक, आचार्य सॉरी आचार्य सुश्रुत ने, ये भी सुश्रुत ही है, थोड़ा सा करेक्ट कर लें। शस्त्र विश्रावण के भेद आचार्य सुश्रुत ने प्रच्छान और शिराभेद दो तरीके के माने हैं। प्रच्छान जो है वो कैसा होना चाहिए? रिजु होना चाहिए, असंकीर्ण होना चाहिए, सूक्ष्म होना चाहिए, सम होना चाहिए, अनवगाढ़ होना चाहिए, अनुत्तान होना चाहिए और आशु होना चाहिए। और असम्यक प्रच्छान जो है वो ये है कि यहाँ पे प्रच्छान का निषेध किया गया है। किसको? शीतवात के रोगी को। शीतवात का मतलब हो गया जिसको अभी भी शीतवात से, शीतल वायु से जो जला है, शीतल वायु का जिसके प्रकोप हुआ है, अस्विन जो स्वेदन के योग्य नहीं है, और भुक्त मात्र यानी जिसने अभी अभी तुरंत भोजन का ग्रहण किया है, तो इस प्रकार के रोगी को प्रच्छान कर्म नहीं करना चाहिए। अतिस्राव से कौन कौन से रोग हो जाते हैं, थोड़ा सा आप इनको भी देखें। अधिमंत बताया आचार्य ने, तिमिर बताया है, आक्षेपक बताया है, पक्षाघात बताया है और पांडु बताया है। तो ये जो रोग हैं ये अतिस्राव से होने वाले रोग हैं, तो इनको आप एक बार विशेष रूप से देख लें। यहाँ जो महत्वपूर्ण आचार्य ने बताया था, रक्त मोक्षण से पूर्व यवागु का पान करवाना चाहिए, या जो प्रच्छान आदि जो कर्म बताए थे उनसे पूर्व यवागु का पान करवाना चाहिए। सम्यक रक्तमोक्षण हो गया है, ये आचार्य ने इसके लिए एक बहुत अच्छी लाइन दी थी, ये लाइन आपको ध्यान होनी चाहिए। स्वयमेव अवतिष्ठते, यानी कि ये रक्त जो है वो अपने आप ही वहाँ से जहाँ आप रक्त विश्रावण कर रहे हैं, रक्त मोक्षण नहीं कह करके हम रक्त विश्रावण कहें कि सम्यक रक्त विश्रावण का लक्षण जो है वो क्या हो गया कि रक्त अपने आप ही आना बंद हो जाएगा। आचार्य सुश्रुत ने रक्त मोक्षणशील भी कहा है। रक्त मोक्षणशील किन्हें कहा है? जो व्यक्ति समय समय पर रक्त मोक्षण करवाते हैं। तो ये है बहुत ही सामान्य, लेकिन जब एग्जाम में कई बार इस तरीके के क्वेश्चन कहीं ना कहीं निकल के आ जाते हैं तो वहाँ थोड़ा सा हम कंफ्यूज हो जाते हैं। रक्त मोक्षणशील कहा है जिसको रक्त मोक्षण करवाया जा सकता है, रक्त मोक्षणशील कहा है जो समय समय पर रक्त मोक्षण करवाते हैं, रक्त मोक्षणशील कहा है जिनको रक्त मोक्षण के उपयुक्त माना गया है। इस प्रकार के बहुत ही कंफ्यूजिव कई बार ऑप्शन आ जाते हैं। तो आपको पर्टिकुलर टर्म ध्यान होनी चाहिए कि आचार्य आचार्य ने किस आचार्य ने कहा है, किसके लिए कहा है, ताकि आप वहाँ पे कंफ्यूज नहीं हो। छोटे-छोटे कई बार मामूली से अंतर के साथ ऑप्शंस निकल के आ जाते हैं। रक्त मोक्षणशील को कौन सी व्याधियाँ नहीं होती? उसको त्वचा से संबंधित दोष नहीं होते, ग्रंथि, शोफ और रक्त संबंधित जो व्याधियाँ हैं वो नहीं होती हैं। अप्रवर्तमान रक्त में क्या करना चाहिए? कुछ औषध आचार्य ने बताई थी, आपको ध्यान हो, आ, कुछ कपूर आदि आ, जो है वो औषधियाँ बताई थी, उनका चूर्ण बना करके लवण और तेल के साथ व्रण मुख के ऊपर घर्षण करना चाहिए।
तो वहाँ पे रक्त निकलना प्रारंभ हो जाता है। और अगर वही अति प्रवृत्त रक्त है तो उसका आचार्य ने ये उपचार बताए हैं। हालांकि आगे जाकर के अति प्रवृत्त रक्त के जो उपचार बताए हैं वो हम और थोड़ा सा विशिष्ट रूप से देखेंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इनको आपको ध्यान में रखना है। अति प्रवृत्त रक्त में औषध क्या देना चाहिए? काकोल्यादि क्वाथ और शर्करा मधुरम पायेत। काकोल्यादि क्वाथ के साथ में शर्करा और शहद जो है वो इनको मिश्रित करके देना चाहिए। अति रक्त स्राव में रक्तपान का प्रावधान भी आचार्य ने बताया है। ये जो अति रक्त स्राव का जो जो बड़ा सा श्लोक था जिसको हमने कहा था आप ध्यान से देख लीजिए, उसी श्लोक में एक जगह ये निर्देश दिया है कि रक्तपान, और रक्तपान कौन सा? ताज़ा रक्त का पान करवाना चाहिए। बहुत सारे प्राणी बताए थे, उनमें हिरण आदि कुछ ऐसे आचार्य ने वर्णन किया था, उनके रक्तपान का निर्देश भी आचार्य ने दिया है। यहाँ हम आते हैं उसको जिसकी हम ऊपर बात कर रहे थे, रक्तस्राव अतिस्राव को रोकने के उपाय संधान, स्कंदन, पाचन और दहन, ये चार प्रकार के उपाय बताए थे। यहाँ पे उन्होंने थोड़ी सा विशिष्ट किया था कि संधान जो है वो कसाय रस वाले द्रव्यों से करना चाहिए। संधान किससे करना चाहिए? कसाय रस वाले द्रव्यों से। स्कंदन हिम से और पाचन भस्म आदि से। अतिस्राव को रोकने के उपाय जो क्रमानुसार आचार्य ने बताए थे, सबसे पहले शीतोपचार करना चाहिए, फिर कसाय रस द्रव्यों से संधान करना चाहिए, उसके बाद पाचन करना चाहिए और लास्ट में दाहन करना चाहिए। तो ये क्रम से उपाय करना चाहिए। इस क्रम से अगर शीतोपचार से ही अगर रक्तस्राव रुक जाए तो फिर आगे के उपाय नहीं करें, नहीं रुके तो फिर अगला उपाय, उससे नहीं रुके तो फिर अगला उपाय। इस तरीके से अंतिम जो उपाय बताया आचार्य ने वो बताया कि जब तीनों ऊपर के कर्म अप्रभावी हो जाएं तब आपको दाह कर्म करना चाहिए। आचार्य सुश्रुत की एक लाइन और है, उसमें उन्होंने कहा है देहस्य रुधिरम मूलम। ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि रुधिर को जो है वो देह का मूल बताया है आचार्य ने। रुधिर को क्या बताया है? देह का मूल बताया है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान होना चाहिए और इसी की रक्षा का आचार्य ने उल्लेख किया है, इसको रक्त जीव भी कहा है। ये एक बार थोड़ा सा इसको आप देख लें। लास्ट में आचार्य ने बताया था कि रक्त स्राव रोकने के उपायों से अगर वायु प्रकोपित हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। उसमें तोद आदि जो लक्षण बताए थे आचार्य ने कि अगर वो हो जाए तो आपको फिर मंदोष्ण जो घृत है उससे परिसेचन कर्म करना चाहिए। मंदोष्ण घृत से क्या करना चाहिए? परिसेचन करना चाहिए। तो ये जो हमारे मुख्य मुख्य जो टॉपिक निकल के आते हैं वो हमने बताए हैं। फिर भी हमने आपको कहा है बार बार आप मूल ग्रंथ को पढ़िए और उसमें से कुछ और भी महत्वपूर्ण आपको निकल के आ सकता है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें से कुछ और महत्वपूर्ण है जो छूट गया है और बाकी स्टूडेंट्स को भी इसका ध्यान होना चाहिए तो आप उसको कृपया कमेंट्स में डालें वो चीज़ें। ये बहुत अच्छी चीज़ है ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी उन चीज़ों से अवगत हो जाएं और हमारा ये जो अगर कुछ बाय the way छूटा हुआ पोर्शन है तो वो भी उससे कंप्लीट हो जाए, तो आप आपस में भी एक दूसरे की हेल्प इस माध्यम से कर पाएंगे। तो आज का हमारा ये चैप्टर अभी ख़त्म होता है, अगले चैप्टर के साथ फिर हाजिर होते हैं। Thank you very much.